पिक्रिक ऐसिड पिक्रिक ऐसिड 246-Tri-Nitro-Phenol को हम पिक्रिक ऐसिड कहते हैं क्योंकि तीन नाइट्रो ग्रुप्स की प्रेजन्स में जो फिनॉलिक ग्रुप का H है वह बहुत अधिक ऐसिडिक हो जाता है और बहुत जल्दी से इसमें से प्रोटीन निकल जाता है और इसकी acidity बहुत अधिक ये शो करता है इसलिए हम इसको acid की category में रखते हुए जबकि ये 2, 4, 6, di, trinitro, phenol है इसे हम picaric acid की तरह से use करते हैं और इसे कहते हैं sodium bicarbonate के साथ ये reaction देता है फिनol के साथ हम इसे बना सकते हैं फिनol की reaction अगर हम कराते हैं HNO3 के साथ तो पहले हमें ortho nitro phenol मिलता है या paranitro phenol मिलता है और उसकी further or nitrating agent mixture अगर हम डालते हैं HNO3 और H2SO4 के साथ तो trinitro phenol हमें यहाँ पर मिलता है और यह प्रबल अक्सिकारक होता है प्रबल एसिड होता है एक तरह से और HNO3 जो की प्रबल अक्सिकारक है वो phenol को अक्सिडाइज करके हमें यह देता है reactions हम इसको बनाते समय हम फ्लोरो बैंजीन से भी हम इसको बना सकते हैं फिनॉल से भी हम इसको बना सकते हैं ट्राइनाइट्रो बैंजीन से भी हम इसको बना सकते हैं तो अगर हम ट्राइनाइट्रो बैंजीन लेते हैं तो हम potassium, ferricyanide के साथ जब इसका oxidation कराते हैं तो भी हमें फिक्रिक एसेड प्राप्त होता है हेलो नाइट्रो एरीन्स जो हैं हेलो नाइट्रो एरीन्स यानि अगर नाइट्रो बैंजीन पर क्लोरो या कोई और हेलोजन एटम लगा हुआ है तो उसकी presence में इनकी जो reaction है वो किस प्रकार होती है और उसकी reactivity क्या होती है इसका हम अध्यान करते हैं और हम resonating structures यहाँ पर देखते हैं कि अगर क्लोरो बैंजीन है तो resonating structures यहाँ पर plus M effect के कारण यहाँ पर अलग-अलग resonating structures हमें प्राप्त होते हैं और क्लोरीन के उपर present जो lone pair है वह participate करता है और resonating structures हमें different-different यहाँ पर मिलते हैं इसलिए आगे हम देखते हैं क्लोरो बैंजीन के उपर जो हम reaction कराते हैं NaOH की या ammonia की या KCN की तो हमें क्लोरो जो group है वह हम उसमें replace कर सकते हैं तो क्लोरो बैंजीन से फिनॉल का बनना और क्लोरो बैंजीन से फैनिल साइनाइड का बनना अलग-अलग reactants NaOH, NH3 और KCN की presence में यहाँ पर हमें phenol, aniline और phenyl, cyanide यहाँ पर प्राप्त होते हैं हेलो एरीन्स जो है उनमें अगर यहाँ पर नाइट्रो ग्रुप जुड़ा हुआ हो और्थो या पैरा पर तो फिर जो reactions हैं वह है और ज्यादा बढ़ जाती है यानि reactivity जो है वो हेलो एरीन्स की बढ़ जात है नाइट्रो ग्रुप के present होने पर तो यहाँ देख सकते हैं और्थो नाइट्रो ख्लोरो बेंजीन जो है वह है अमोनिया की presence में हमें और्थो नाइट्रो एनिलीन देता है और 150 डिग्री अमोनिया और एलकोहलिक solvent अगर हम एलकोहल लेते हैं तो हमें एनिलीन प्राप्त ह होता है सब्स्टिटिटेड इसी प्रकार से पैरा नाइट्रो ख्लोरो बेंजीन जो है वह हमें पैरा नाइट्रो एनिलीन देता है पैरा नाइट्रो ख्लोरो बेंजीन जो है वो एन्नेयो एच के साथ हमें पैरा नाइट्रो फिनॉल देता है और पिक्रिल क्लोराइड अगर हम यहाँ पर सोडियम मिथेनोल का सोडियम सॉल्ट अगर हम लेते हैं तो 20 डिग्री यानि बहुत ही कम टेंपरेचर पर ही यह हमें यहाँ पर 246 डाइनाइट्रो एनिसॉल देता है पिक्रिल क्लोराइड की अमोनिया से रियक्शन कराते हैं तो पिक्रिमाइड बनता है अगर हम इसको हीट करते हैं तो पिक्रिल क्लोराइड को हीट करते हैं तो हमें पिक्रिल एसिड मिलता है तो इस प्रकार से पिक्रिक एसिड मिलता है तो यह पिक्रिक एसिड की कुछ रियक उनका synthesis और उनकी अभिक्रियाएं किस प्रकार होती हैं और chloro की presence में जो नाइट्रो एरीन्स हैं उनकी reactivity किस तरह से change होती है और इसकी acidity और reactivity को हमें समझना और इसकी chemistry को describe करना आना चाहिए